जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं आकाश शेखावत आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल exam vidhyalaya में। आज पॉलिटी की क्लास है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। आज हम आर्टिकल पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि मैंने आपको बताए थे कुछ आपके <clears throat> molik adhikar हैं, उनको पढ़ने की आज कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे, शुरुआत करेंगे आज पहले उसे कि ठीक है, जो molik adhikar fundamental Rights हैं, मैंने पिछली वीडियो में आपको सारे बताए थे कौन कौन से होते हैं, एक बार फिर से रिवीजन करना चाहूँगा। तो पहला आपका आता है समता या समानता का अधिकार, दूसरा आता है स्वतंत्रता का अधिकार, फिर आता है शोषण के विरुद्ध अधिकार, और उसके बाद आता है धर्म स्वतंत्रता का अधिकार, फिर आता है संस्कृत और शिक्षा संबंधी अधिकार, फिर आता है संवैधानिक उपचार, ठीक है। अब बात करते हैं हम समता या समानता का अधिकार। <clears throat> आर्टिकल 14 कितना इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, उसके बारे में हम जानकारी आज लेंगे संपूर्ण तरीके से। आर्टिकल 14 सर क्या कहता है? आर्टिकल 14 हमसे कहता है कि राज्य सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा, ठीक है। जो राज्य, राज्य का मतलब जानते हैं आप, राज्य मतलब आपका जो है स्टेट की बात नहीं हो रही है, बल्कि केंद्र सरकार की बात हो रही है। तो केंद्र सरकार क्या करेगा सभी व्यक्तियों के लिए। अब सभी व्यक्तियों में सर कौन आता है ये बताइए, क्या भारत के नागरिक ही आते हैं या आते हैं आपके बाकी और लोग, जैसे फॉरेन लोग से कोई भारत में रहने वाला हो क्या वो आता है, या फिर केवल भारत के लोग ही आते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको जानकारी बता दूं, यहाँ पर जितने भी लोग भारत में फ़िलहाल रह रहे हैं, ठीक है, उन सभी के लिए एक समान कानून बनाएगा तथा उन सब कानून को लागू करेगा, ठीक है। यानी कि भारत में रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति के लिए कानून बराबर होगा। इसका कहने का मतलब ये है, 14 आर्टिकल हमारा ये कहता है, ये molik adhikar है कि सभी व्यक्तियों के लिए कानून बराबर होगा। ये नहीं है कि मतलब वो एक वो ऐसा है तो मतलब ए और बी है। देखिए यहाँ से मैं आपको समझाने का कोशिश करूंगा। मान लो एक व्यक्ति ए है और एक व्यक्ति बी है और दोनों ने किया है समान केस, ठीक है, यानी कि दोनों ने कोई एक समान केस किया है, मान लो ये उन्होंने जुर्म किया है। अब ऐसा नहीं होगा कि इसके लिए अलग सजा का प्रावधान है और इसके लिए अलग सजा का प्रावधान है, भाई दोनों का केस सेम है तो इसका मतलब ये है कि समान रूप से दोनों को दंड मिला जाएगा, ठीक है। तो यही आपके लिए आर्टिकल 14 में लिखा गया है कि राज्य जो है यानी कि केंद्र जो है एक कुछ ऐसा कानून बनाए, एक ऐसा लॉ बनाए जो कि समान, जो कि समान हो सभी के लिए, ठीक है। अच्छा, आर्टिकल 15 जो कि भारत का सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल कहा जाता है, ठीक है, जिसमें लिखा गया था हमारे संविधान में साफ साफ लिखा गया है कि साफ साफ लिखा गया है कि धर्म, ठीक है, क्या लिखा है, धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म, यानी कि आपका क्या धर्म है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, नस्ल क्या है आपकी इंपॉर्टेंट नहीं है, जाति क्या है, लिंग यानी कि मेल है या फीमेल है या फिर ट्रांसजेंडर है, या फिर आपका जन्म किसी भी स्थान पर भारत के अंदर कहीं भी हुआ हो, आपके साथ कोई भेदभाव नहीं कर सकता।
आप काले हो, गोरे हो, मोटे हो, ताजी हो, आपके साथ भेदभाव भेदभाव नहीं किया जाएगा, ये बात ध्यान रखिएगा। हाँ, इसमें एक ऑप्शन भी है। देखिए, जैसे आपको फॉर्म भराने जाते हैं, आपको हाइट में मांगता है गवर्नमेंट कि आपको मुझे इस हाइट के व्यक्ति चाहिए, तो वहाँ भेदभाव हो सकता है। ऐसा नहीं है कि वहाँ भेदभाव नहीं है कि आपने संविधान में लिख दिया कि मुझे धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या इसके स्थान पर तो मुझे आर्टिकल 15 के साथ स्वतंत्रता मिली गई है, तो इसका मतलब ये है कि मैं तो चलो फॉर्म भरा जा रहा है उसमें मान लो सात फुट का इंसान मांग रहा है तो मैं तो 5 फुट का हूँ, मैं भी चला जाऊँगा क्योंकि भेदभाव नहीं है। नहीं, जहाँ पर रिस्ट्रिक्शन है, यहाँ पर आपको आ, अलग से ऑप्शन दिया गया है, वो आपको पालन करना होगा। ये आर्टिकल 15 कहता है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं आर्टिकल 16, कितना इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देखिए, आर्टिकल 16 हमसे कहता है लोक नियोजक के विषय में अवसर की समानता राज्य के अधीन किसी भी पद पर नियोजित या नियुक्ति से संबंधित बातियों के विषयों में नागरिक का अवसर की समानता होगी। यानी कि एक ऑप्शन है आपके पास, आप एक सेकेंड, आप आपने किसी भी फॉर्म में फॉर्म भरा, यानी कि किसी भी आपने पद पर नियुक्ति के लिए फॉर्म भरा, तो आपके लिए समान अवसर है, ठीक है। आप किसी किसी भी तरह के व्यक्ति हैं, अगर वहाँ पे जो एलिजिबिलिटी है कि आपके पास टेंथ पास है या आपके उसमें डॉक्यूमेंट्स मांग रहा है ट्वेल्थ पास, तो आपके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये बात ध्यान रखिए, समान अवसर की आपको समानता दी जाएगी, आर्टिकल 16 कहता है। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल अगला आता है जो कि अस्पृश्यता का अंत, अनटचेबिलिटी। अनटचेबिलिटी क्या है? छुआछूत इसे एक प्रकार से आप बोल सकते हैं कि अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए इसे दंडनीय अपराध घोषित किया जाएगा। यानी कि अगर आप छुआछूत की प्रक्रिया आज भी भारत में लागू करते हैं तो आपको संविधान ये अधिकार नहीं देता कि आप किसी के साथ छुआछूत की के साथ वो रखें। आपको राइट्स दिया गया है, आपके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता, ये आपका राइट है। आप एससी के हैं या ओबीसी के हैं या आप जनरल के हैं या आप किसी की भी एसटी के हैं, आपके साथ ये जाति एक दूसरे के साथ भेदभाव नहीं कर सकती, अस्पृश्यता अनटचेबिलिटी नहीं कर सकती। या जनरल वाला एससी के साथ में ये नहीं कह सकता कि आप कम का नीचे कास्ट के तो आप मैं आपको छू छूँगा नहीं, नहीं, आप आपका ये जुर्म है, इसके लिए आपको सजाएं दी सकती है, ठीक है। ओबीसी के साथ में भी नहीं कर सकते, एससी के साथ में भी नहीं कर सकते, या ओबीसी वाले एससी के साथ नहीं कर सकते, ये आपको याद रखना होगा। अनटचेबिलिटी आर्टिकल 17। आर्टिकल 18 भी एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल था और है भी इस बार भारत में अंदर। तो आर्टिकल 18 क्या कहता है सर? आर्टिकल 18 एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करता है कि उपाधियों का अंत। उपाधियां सर क्या होती हैं? जैसे कोई सेना है, सेना में है, ठीक है, यानी कि जैसे कोई भारत या, या भारत का कोई भी नागरिक किसी अन्य देश से, से बिना राष्ट्रपति की आज्ञा के जो है क्या नहीं कर सकता, उपाधि स्वीकार नहीं कर सकता है।
ठीक है। भारत, जैसे मान लो कोई भी भारत का नागरिक है, उसको दूसरे देश से क्या मिली, कोई मान लो पद की, पद मिला कि ये आपको उपाधि दी जाती है। मान लो ब्रिटेन है, एक प्रकार से मान लो ब्रिटेन है, ये आप हैं, ठीक है, ये आप हैं, आप गए ब्रिटेन, आपने बहुत अच्छा काम किया, ब्रिटेन ने अपना एक उपाधि दी आपको, ठीक है, आपने आपको एक उपाधि दी। अब वो उपाधि तुम भारत में नहीं लागू कर सकते हो, अपने नाम के आगे वो उपाधि लिख दी, नहीं, राष्ट्रपति से पूछे बिना आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब तुम कहोगे भैया हम तो जनरल, हम तो आम नागरिक हैं, राष्ट्रपति के पास कैसे जाएं, तो वो आपकी हेडेक है। मैं आपको बस जो आपके लिए संविधान में प्रावधान है वो आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अगला बात करते हैं स्वतंत्रता का अधिकार। क्या बात है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल, स्वतंत्रता का अधिकार। क्या है आर्टिकल? स्वतंत्रता का अधिकार सबसे इंपॉर्टेंट हमारे दैनिक जीवन के लिए बहुत उपयोगी है। आपको स्वतंत्र रहने का अधिकार है। कैसे अधिकार है? आपको बोलने की स्वतंत्रता मिलेगी, आपको कौन-कौन सी स्वतंत्रता मिलेगी, एक अधिकार नहीं होते, स्वतंत्र अधिकार काफ़ी है। आपको घूमने फिरने की आज़ादी दी जाएगी। तो ये आपकी स्लाइड आ चुकी है आपके ऑन द स्क्रीन पर, आप समझ पा रहे हैं आर्टिकल 19 ए क्या कहता है, बोलने की स्वतंत्रता। कितना इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, एक बार आप इसे निहारिए। आर्टिकल 19 कहता है कि आपको बोलने की आज़ादी है, किसी मुद्दे पर आप बोल सकते हैं, किसी के सामने अपनी बातें रख सकते हैं, ठीक है। बट एक डिक्टेशन और है, एक आपके लिए, आप किसी कुछ गलत भाषा नहीं बोलेंगे, अभद्र भाषा का उपयोग नहीं करेंगे, किसी के बारे में बुरा भला नहीं कहेंगे, तो आपके लिए बोलने की स्वतंत्रता है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट 19 बी आर्टिकल क्या कहता है, शांतिपूर्ण बिना हथियारों के एकत्रित होने और सभी की स्वतंत्रता। आप किसी भी जगह एकत्रित हो होकर अपनी बातें रख सकते हैं लोगों के सामने। आप सिंगल पर्सन हैं, आप लोगों को बुला के इकट्ठा कर सकते हैं भीड़ को, बट कानूनी तरीके से ऐसा ना हो वहाँ पे तुम वायलेंस हो जाए, ठीक है, ऐसा ना हो वहाँ पे आप क्या करें, आप जो है वहाँ पे हथियार लेके इकट्ठित हो जाएं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप वहाँ पर क्या करें, कुछ किस, कुछ देश में देश की जान हानि की सुविधा वहाँ पे कर दी हो आपने, ठीक है, यानी कि आपके मीटिंग से किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, वहाँ पे आपका आर्टिकल 19 भी काम करेगा। बनाने के संघ स्वतंत्रता, संघ बनाने की आप एक यूनियन बना सकते हैं। अब मान लो आप हैं, आप मानो बेरोजगारी के ऊपर एक मुद्दा एकत्रित करना चाह रहे हैं सरकार के खिलाफ, तो आप 10 से 12 लौंडे लड़के जो हैं, ठीक है, या 15 से 20 या जितने भी हों, आप सभी मिलकर एक संघ बना सकते हैं, एक यूनियन बना सकते हैं कि मुझे इस मुद्दे पे खिलाफ बात करनी है, परंतु शांतिपूर्ण तरीके से, ठीक है। अब बात करते हैं उन्नीस डी। उन्नीस डी क्या कहता है, देश के किसी भी क्षेत्र में आवागमन की संघ।
आप किस भारत के, आप भारत के किसी भी राज्य में, आप भारत के, याद रखिएगा, आप भारत के किसी भी राज्य में आप जा सकते हैं, ठीक है। आप भारत के किसी भी राज्य में जा सकते हैं, ये आपकी आवागमन की स्वतंत्रता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। आर्टिकल 19 ई क्या कहता है? आर्टिकल 19 ई कहता है देश के किसी भी क्षेत्र में निवास करने की स्वतंत्रता। आप भारत के किसी भी क्षेत्र में आप रह सकते हैं, परंतु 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 क्या सर, आप पहले जम्मू कश्मीर में नहीं रह सकते थे, वहाँ आप वहाँ पर भी रह सकते हैं, परंतु आप नॉर्थ ईस्ट एरिया में जाएंगे। कहाँ जाएंगे सर? नॉर्थ ईस्ट एरिया में। यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ आपको सिक्किम मिलेगा देखने के लिए, यहाँ अरुणाचल प्रदेश मिलेगा, यहाँ असम मिलेगा, यहाँ पर नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, ठीक है, नागालैंड, मणिपुर, ठीक है। आप यहाँ क्या नहीं कर सकते, यहाँ पे आप इनके बॉर्डर पे नहीं रह सकते, इसके लिए आपको क्या गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए। चलिए, आर्टिकल 19 जी क्या कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। आर्टिकल 19 जी कहता है कोई भी व्यापार जीविका चलाने के लिए स्वतंत्रता। आप कोई भी व्यापार है, आपका व्यापार है भारत में कहीं पर भी अपना व्यापार एकत्रित कर सकते हैं। आप, आप रहने वाले यूपी के हैं, क्यों कुछ समय में आया आपके? आप रहने वाले उत्तर प्रदेश के हैं, आपने व्यापार खोला गुजरात में, तो क्या गुजरात में आपका व्यापार चल जाएगा? जी बिल्कुल चल जाएगा। आपको संविधान द्वारा अधिकार दिया गया है कि आर्टिकल 19 जी ये कहता है कि आप कोई भी व्यापार जीविका चलाने के लिए उपयोगी है, आपको स्वतंत्रता दी जाती है, परंतु ये व्यापार लीगल होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप ड्रग्स का धंधा करें, ऐसा नहीं है आप जो कि ऐसा धंधा करें जिससे कि देश का, देश की जान मान हानि को नुकसान हो। समझ रहे हैं आप? तो मैंने आर्टिकल 19 बहुत अच्छे से समझाया। देखिए थोड़ा गला खराब होने की वजह से क्लास को यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट क्लास आपके लिए फिर एक बार molik adhikar आपको प्रस्तुत किए जाएंगे। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल से अगर आप नए हैं तो subscribe कीजिएगा। ऐसे ही शानदार वीडियो दिनचर्या के बारे में बताने के लिए मैं आपको बताता रहूँगा। तो ये आपकी क्लास होगी बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप वीडियो को समझ पाए हैं। अगर वीडियो को समझ पाए तो एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।